करनाल में मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर द्वारा उद्घाटन किए गए रैन बसेरे में सुबह एक व्यक्ति का शव मिला। बताया जा रहा है कि 60 वर्षीय शीशपाल की बीमारी के चलते मौत हो गई है। रैन बसेरा के संचालक ने जानकारी देते हुए बताया कि शीशपाल नामक व्यक्ति रात को यहां पर आया था और वह बीमारी से भी ग्रस्त था। उन्होंने बताया कि बुजुर्ग को सांस की बीमारी थी, जिस कारण उसकी मौत हो गई, जिसको कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में मर्चरी हाउस भेजा गया है। मौके पर पहुंचकर पुलिस ने मामले को संज्ञान लिया और आगे की कार्यवाही शुरू कर दी।
मैं कुटेल से हूँ, कटेल का।
हाँ जी। तो यहाँ कब से रहने
मैं 2-4 साल हो गई।
कहाँ यहाँ पे इसमें?
नहीं, इसमें नहीं है, कहीं कहीं गुजारा करता हूँ जी। मैं गरीब आदमी हूँ।
यहाँ की बात कर।
हाँ जी, मैं गरीब आदमी हूँ। रात मारे को ठा के लेके जी।
कौन?
मेरे को ये बंदे तो मेरे को कोई कंबल कुंबल नहीं मिला जी।
क्यों?
मैं ठंड में नहीं मरता रहा जी। जोन से के रहन बसेरे वाले थे नहीं, उन्हें 2-2 3-4 कंबल उठे जी। हम ठंड में मरे जी। फिर भी हमने सोचा कोई बात नहीं है, हम पड़े रहे जी, हम पड़े रहे, कोई बात नहीं है, यही बोले जी मना। हाँ, अगली बात ये है जी, जो भी गरीब आदमी के लिए कर रहे हैं नहीं तो उसके उधार करना तो चाहिए जी। हम गरीब आदमी कटहल से जी।
मामला था ये, कौन लोग था जो जिसकी मृत्यु हुई है रात?
रात लेके आए थे इनको, और तो सुबह इनको मरा पाया। बुजुर्ग थे 60-70 वर्ष के और बीमार थे बंदे।
अच्छा अच्छा, तो क्या नाम था उनका?
हाँ जी, शीशपाल।
तो पुलिस आई है?
हमने अपने अधिकारियों को सूचित कर दिया था, बाकी एम्बुलेंस वगैरह ले गए थे।
तो उसको कहाँ पे लेके गए अब?
मेडिकल में वो हॉस्पिटल में ले गए थे प्राइवेट में।
तो कब से रहने लगे था वो?
कल ही आए थे।
तो कल शाम को यहाँ मुख्यमंत्री आए थे, यहाँ सुविधाएं देख के गए थे।
हाँ जी।
तो यहाँ किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो नहीं है रहने वाले?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, सारी सुविधा दी हुई है।
आपका नाम?
मेरा नाम कृष्ण कुमार है।
हाँ, क्या कह रहे हैं आप?
सारी सुविधा है जी, गर्म पानी की है, सारा गीजर वगैरह सारा कुछ है इसमें, नहाने धोने का सारी सुविधा, साबुन है, फर्स्ट एड बॉक्स है, सभी है।
बसेरे में हो, यहाँ पे आपको क्या क्या सुविधाएं मिलती हैं बताना।
सिर्फ एक सोने की सुविधा है जी खाली, और कोई सुविधा नहीं है यहाँ।
हाँ, सही बोलते अपने में।
हाँ जी, कोई सुविधा नहीं है। और यहाँ दवाई नहीं है। रात को बुखार चढ़ जाता है, कोई बहुत बेदखल हो जाता है वो बंदा, उसके लिए बहुत वो है। एक दिन में यहाँ रहने के लिए जब बुखार हो जाता है, बाहर नहीं जाएगा, वो यहीं सोएगा जी। कोई जाएगा कहाँ, वो बुखार में मजबूर है।
तो आप क्या चाहते हैं यहाँ पे क्या होना चाहिए?
यहाँ डिस्पेंसरी होनी चाहिए, दवाई होनी चाहिए जी।
तो रात मुख्यमंत्री ने यहाँ उद्घाटन किया था, थे आप यहाँ?
मैं था जी, लेकिन वो उधर आए, मैं इधर सो रहा था उस टाइम, दवाई दी उस टाइम आए थे, मैं इधर दवाई लेके सो गया, मेरे पास दिमाग नहीं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।